दूसरी एक महत्वपूर्ण बात जिससे मुझे आनंद आ रहा है, वो है किसान टीवी चैनल। वैसे तो देश में टीवी चैनलों की भरमार है, क्या नहीं है। कार्टून की भी चैनलें चलती हैं, स्पोर्ट्स की चैनल चलती है, न्यूज़ की चलती है, एंटरटेनमेंट की चलती है, बहुत सारी चलती है। लेकिन मेरे लिए Kisan Channel महत्वपूर्ण इसलिए कि मैं इससे भविष्य को बहुत भलीभांति देख पाता हूँ। मेरी दृष्टि में Kisan Channel एक खेत खलिहान वाली ओपन यूनिवर्सिटी है। अरे ऐसी चैनल है जिसका विद्यार्थी भी किसान है और जिसका शिक्षक भी किसान है। उत्तम अनुभवों से सीखना, परंपरागत कृषि से आधुनिक कृषि की तरफ आगे बढ़ना। छोटेछोटे ज़मीन के टुकड़े बचे हैं, परिवार बड़े होते गए, ज़मीन का हिस्सा छोटा होता गया और तब हमारी ज़मीन की उत्पादकता कैसे बढ़े, फसल में किस प्रकार से परिवर्तन लाया जाए, इन बातों को सीखना समझना ज़रूरी है। अब तो मौसम को भी पहले से जाना जा सकता है। ये सारी बातें लेकर के ये टीवी चैनल काम करने वाली है। और मेरे किसान भाइयों बहनों, इसमें हर ज़िले में किसान मॉनिटर की व्यवस्था की गई है, आप उसका संपर्क ज़रूर करें। मेरे मछुआरे भाई बहनों को भी मैं कहना चाहूँगा, मछली पकड़ने के काम में जुड़े हुए लोग, उनके लिए भी इस Kisan Channel में बहुत कुछ है। पशुपालन भारत के ग्रामीण जीवन का परंपरागत काम है और कृषि में एक प्रकार से सहायक होने वाला क्षेत्र है। लेकिन दुनिया का अगर हिसाब देखें तो दुनिया में पशुओं की संख्या की तुलना में जितना दूध उत्पादन होता है, भारत उसमें बहुत पीछे है। पशुओं की संख्या की तुलना में जितना दूध उत्पादन होना चाहिए उतना हमारे देश में नहीं होता है। प्रति पशु अधिक दूध उत्पादन कैसे हो, पशु की देखभाल कैसे हो, उसका लालन पालन कैसे हो, उसका खानपान क्या हो। परंपरागत रूप से तो हम बहुत कुछ करते हैं, लेकिन वैज्ञानिक तौर तरीकों से आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है और तभी जाकर के कृषि के साथ पशुपालन भी आर्थिक रूप से हमें मजबूती दे सकता है, किसान को मजबूती दे सकता है, पशुपालक को मजबूती दे सकता है। हम किस प्रकार से इस क्षेत्र में आगे बढ़ें, किस प्रकार से हम सफल हों, उस दिशा में वैज्ञानिक मार्गदर्शन आपको मिले।